Hi everyone, hope you're doing well. Today's video will be our YouTuber free strategy series where we test strategies provided by your favorite YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. Last time हमने आपकी रिक्वेस्ट पे Rohit Rohra from V P financials की बॉलिंजर बैंड का strategy डाला था, बट फिर कमेंट में समझा, बहुत सारे लोगों ने जब हमको समझाया कि भाई आप पुराना वाला वीडियो देख रहे हैं, उन्होंने एक नया वीडियो डाला है, तब मुझे समझा कि मैंने गलती किया है, उसके लिए सॉरी। इसलिए मैं आपके लिए ये नया वाला वीडियो बना रहा हूँ आपकी रिक्वेस्ट पे, न्यू बॉलिंजर बैंड वाली strategy उनका। So in today's video we will see an famous strategy. Credit for the strategy goes to Rohit Rohra from V P Financials, who has a YouTube channel with over 275K subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। By the time of recording हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी 20K होने वाले हैं। सो अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लगता है, तो भाई क्या कर रहे हो, जल्दी सब्सक्राइब कर दो और लगे हाथ कमेंट्स और लाइक भी करना वीडियो पे, कि थोड़ा रैंकिंग बढ़ जाता है वीडियो का। So in today's video we will see another famous strategy which is called Bollinger Band opening strategy. Screen पे आपको वीडियो दिख रहा होगा, जैसे नाम से आपको समझा रहेगा कि इसमें हम ट्रेडिंग व्यू का एक ही इंडिकेटर यूज़ करते हैं और वो है बॉलिंजर बैंड। ये एक banknifty strategy है, काफ़ी सिंपल है। ये strategy एक इंट्राडे strategy है और उन्होंने banknifty में टेस्ट किया है और बोला था यूज़ करने के लिए। सो हम भी इसे banknifty में ही टेस्ट करेंगे। तो इंट्रो के बाद हम strategy भी चलते हैं, जहां हम Bollinger Band opening strategy provided by Rohit Rohra from V P Financials को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे banknifty में और चेक करेंगे कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insights. Let's start the video. सबसे पहले हम ट्रेडिंग व्यू ओपन करेंगे। अब टाइम फ्रेम को 3 मिनट कर देंगे। अब ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और बॉलिंजर बैंड सर्च करेंगे तो ये बिल्ट इन वाला आ जाएगा, इसे हम चार्ट में ऐड कर देंगे। अब सेटिंग्स में जाके लेंथ को 20 ही रखेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन को 4 कर देंगे। इसके बाद स्टाइल में जाके बेसिस लाइन को ऑफ कर देंगे और ओके कर देंगे। हेलो, हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। 9:15 candle should touch the upper band, चाहे वो ग्रीन कैंडल हो या रेड कैंडल हो, जो ये डे का फर्स्ट कैंडल है 9:15 कैंडल, वो अपर बॉलिंजर बैंड को टच करना चाहिए। Entry would be high of the 9:15 candle, stop loss would be low of the 9:15 candle और टारगेट 2 टाइम्स द रिस्क। जैसे आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ प्राइस 9:15 कैंडल का हाई ब्रेक किया है, सो हम यहाँ पर एंट्री ले लें और स्टॉप लॉस 9:15 कैंडल का ही लो रखेंगे और target 2 times the risk. So ये एग्जाम्पल विन था।
इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने जानबूझ के max loss in terms of points नहीं डाला है, जो जनरली मैं banknifty और निफ्टी में डालता हूँ, क्योंकि उन्होंने अपनी वीडियो में ही बोला है कि इसमें आपको बड़े बड़े स्टॉप लॉस भी आ सकता है। आपको रिस्क मैनेजमेंट करने के लिए आपको क्वांटिटी कम करना पड़ेगा, बट हम तो एक ही लॉट के लिए टेस्ट करें तो हम सेम ही रखेंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। जैसे यहाँ देखो, इधर ये कैंडल अपर Bollinger Band को टच कर रहा है, सो हम इसके हाई के ऊपर एंट्री ले लेंगे, स्टॉप लॉस कैंडल का लो रखेंगे और target 2 times the risk. But unfortunately हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। कोई बात नहीं यार, विन और lose is part of the game ना। चलिए और एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे ये देखो ना, ये वाला कैंडल भी अपर Bollinger Band को टच कर रहा है, तो जैसे ही प्राइस इसका हाई क्रॉस करेगा हम वहाँ पर एंट्री ले लेंगे, तो हमें एंट्री इधर मिल गया। स्टॉप लॉस कैंडल का लो रखेंगे और target 2 times the risk. So ये एग्जाम्पल विन था। चलिए रूल्स फॉर सेल एंट्रीज देखते हैं। First 915 candle should touch the lower band. फिर चाहे वो ग्रीन कैंडल हो या रेड कैंडल हो, लोअर Bollinger Band को कैंडल टच करना चाहिए। Entry would be low of the 915 candle, stop loss would be high of the 915 candle और टारगेट 2 टाइम्स द रिस्क। जैसे आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल विन था। चलिए और एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे यहाँ देखो, इधर ये कैंडल लोअर Bollinger Band को टच कर रहा है, सो ये इसके लो के नीचे एंट्री ले लेंगे, स्टॉप लॉस कैंडल का हाई रखेंगे और target 2 times the risk. So ये एग्जाम्पल विन था। चलिए I hope आपको strategy क्लियर है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल्स कवर कर रहा हूँ ताकि आपको strategy क्लियर हो कम्प्लीटली। आप उनकी वीडियो भी ज़रूर देखिए अगर आपको strategy के बारे में और जानना है तो। तो इस strategy को हम टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली विन रेट चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट्स देखते हैं। सो द टेस्ट आर ओवर. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 47 are win and 53 was loss. So win rate हुआ 47%। Total gain in an account was 38.77% और max drawdown is massive minus 24.03%. Continuous win in a row is 5 and continuous lose in a row is 7. Total duration of the test was 13.149 months. So जैसे आप देख सकते हो strategy is profitable. 38.77% gain in 13.149 months is pretty good. But drawdown जो है ना वो strategy का minus 24.03% है, which is a concern and not recommended in any strategy. और एक प्रॉब्लम है कि strategy का ऑकरेंस, तो मैं 3 मिनट टाइम फ्रेम पे मेरे को 100 ट्रेड ढूँढने के लिए ना 13 महीने के ऊपर का डेटा लगा। सो आप समझ सकते हो कि आपको सिग्नल कितना कम मिलता है इस strategy में। कोई बात नहीं। Anyways, kudos to Rohit Rohra from V.P FINANCIALS for sharing this strategy. As always, जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि strategy कैसे काम करता है। So I'll add the strategy in the Google Sheet, link in the description, and this takes the 26th position in the list.
You can check the list and review और rewatch any specific strategy like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपकी स्क्रीन पे होगा, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन पे ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये वाली Backtesting sheet चाहिए तो मैंने इसे ऑलरेडी मेरे चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसे ज़रूर चेकआउट करना। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटेजी आप चाहते हैं हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटेजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow and share support. More awesome contents are on the way. So see you next time.